नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम Rituraj Singh son of Shri Rajendra Singh village and post Umri tehsil Dhampur district Bijnor का निवासी। मैं अपने यहाँ ड्रैगन फ्रूट की खेती कर रहा हूँ और उस के साथ साथ मैंने और भी बहुत सारी चीज़ों को अपने यहाँ खेत में लगाया हुआ है। मैं पूरी जैविक खेती करता हूँ और 27 बीघे का ये प्लॉट मेरे पास है जिसमें मैं पूरी पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक खेती कर रहा हूँ। ये ड्रैगन फ्रूट जो आप देख रहे हैं ये भी ऑर्गेनिकली डेवलप किया जाता है और इसके साथ साथ मैंने अपने यहाँ कुछ एक्सपेरिमेंट भी करके देखे जिससे मुझे अब फ़ायदा भी दिखाई दे रहा है। तो ड्रैगन फ्रूट एक ऐसी खेती है कि इसको आप 25 साल तक इससे फल ले सकते हैं और इसी पर्पस को ध्यान में रखते हुए 25 साल जब आप एक चीज़ को पालना है तो आप उसके साथ एक लंबे समय तक जुड़ने वाले हैं। तो उसके साथ साथ आप और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिससे जो बीच में जो गैप आप कर सकते हैं वो आप उसकी दूरी को थोड़ा बढ़ा सकते हैं। जैसे मैंने अपनी लाइन और पोल के बीच में पोल टू पोल क्या नाम आपका सात फुट के आसपास रखा है और लाइन से लाइन की दूरी मैंने यहाँ पे बारह फुट तेरह फुट के आसपास रखी है। आप इसे बढ़ा भी सकते हैं, जैसे सपोज़ आप चाहें कि आपको बीच में और कुछ चीज़ें और लगानी है या और कुछ ट्रैक्टर के हिसाब से भी आप उसके अंदर बीच में आप बारह फुट में तो आराम से एक ट्रैक्टर भी चल सकता है, लेकिन अगर बीच में आप प्लांटेशन करते हैं तो फिर ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो उसके चलते आप इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इसमें से अमरूद, जैसे मैंने अमरूद लगा रखा है, सेब लगा रखा है, संतरा लगा रखा है, चीकू लगाया हुआ है, नाशपाती लगाई हुई है और अड़ू है और लीची है, इस तरह की बीच में मैंने प्लांटेशन की है जो मुझे अब ड्रैगन फ्रूट के साथ साथ जैसे मैंने अमरूद लगाया हुआ है तो सीज़न में मुझे अमरूद से भी काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। और <clears throat> क्योंकि अब जो हाइब्रिड प्लांट्स हैं उसके अंदर आप अगर जल्दी ही फ्रूट आ जाता है, दो एक से एक साल के अंदर ही प्लांट पे फल आने लगते हैं, तो आप कुछ अच्छी वैरायटीज़ जो ताइवान से रिलेटेड है या कुछ अच्छी और भी वैरायटीज़ आप इसमें लगा के आप उससे भी फल प्राप्त कर सकते हैं और एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों सबसे मेन बात है कि इसको जो ये प्लांट तैयार होके खड़ा है आपके सामने, ये दो साल का हो चुका है और दो साल के प्लांट में ये इसकी जो फ्रूटिंग का जो फुल साइज़ है वो पाँच, चौथे से पाँचवें साल आपको मिलेगा, जिसमें आप इससे भरपूर फल ले सकते हैं। लगभग लगभग आपको 20 या 25 किलो आपको अप्रॉक्सीमेट मिनिमम लगभग लगभग आपको एक पोल देगा पाँच साल के बाद। जब ये पूरा घिर जाएगा फिर ये सीमेंट का पोल भी आपको नहीं दिखाई देगा, चारों तरफ ब्रांचेज ही होंगी, तो इस पर जो फ्रूटिंग होगी आप इस पर जितनी मेहनत करेंगे उससे उतना ज़्यादा फल ले सकते हैं। नॉर्मली बीस पच्चीस किलो आपको आराम से फल इससे प्राप्त हो जाएगा। और।
सभी किसान भाइयों से मेरा अनुरोध है कि वो इस तरह की खेती को अपनाएँ और अपना भविष्य उज्जवल कर सकते हैं, इसको बढ़ा के आप अच्छी इनकम प्राप्त कर सकते हैं। और इस उपलक्ष्य में आपको किसी भी जानकारी या किसी भी चीज़ की सहायता की आवश्यकता है तो मेरा मोबाइल नंबर है nine three seven six nine seven five seven five zero. आप इस पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं और इन जानकारियों को मुझसे साझा कर सकते हैं। कुछ किसान भाई और जो भी और किसी तरह की खेती भी करना चाहें तो वो भी मुझसे सलाह ले सकते हैं। मैं जैसे ऑर्गेनिक खेती कर रहा हूँ तो जैसे उड़द, चावल, गेहूँ, सरसों का तेल और इस तरह की जो भी चीज़ें हैं वो मैं पैक करके अपनी पैकिंग में बेचता हूँ। तो इस तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप मुझसे जानकारी ले सकते हैं और इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।